नमस्कार दोस्तों आपका स्वाधत है हमारी चैनल दा इन्फो में दिल्ली देहदून एक्सप्रेस वेपर दिल्ली में इन पांच स्थानों से प्रिवेश कर सकेंगे वहांद पूर्वी उतरी दिल्ली को जाम से निजात लाने के लिए दिल्ली से सीधे देरादून को जोड़ने के लिए नए एक्सप्रेस वेपर देजी से चल रहा है राजधानी की सबी मुखे सड़कों का ट्राफिक सीधे लूप और रैम के जरिये दिल्ली देहदून एक्सप्रेस वेपर आज जा सकेगा इसके लिए दिल्ली की सीमा में पांच स्थानों पर प्रवेश और निकासी की सुविदा होगी वहीं गाजयाबाद की सीमा में दो जगों पर यह सुविदा उपलब्ध होगी दिसंबर 2023 तक पहले दो चर्णों का नर्मान होना है जिसके बने पर प्रतिदिन करीब धाई लाक वहान बिना जामे फसे दिल्ली और गाजयाबाद की सीमा से भार जा सकेंगे गाजयाबाद की लोनी में अवास विकास परिश्वत की मंडोला अवासी लंबे समय से ठंड बस्ते में पड़ी है उसमें आविम को खरिदार नहीं मिल रहे हैं यहां टोनिका सिटी समेथ अन्यावास से योजना भी है चिन में रहने वाले लोगों के सामने सीधे याता यात की सबसे बड़ी समझ से है लेकिन National Highway Authority of India मंडोला में DTE को जोनने के लिए दो-दो लेन के रैम्प बना रही है जिनके सहरे सीधे एक्सप्रस वे पर भानों को चर्णने उतरने की सुवधा मिलेगी एक्सप्रस वे के तैयार होने पर दिल्ली में यमुना पार और लोनी का जाम नहीं जहलना पड़ेगा अभी अगर दिल्ली सहनपुर मार्ग से होते हुए दिरादून जाना है तो उसके लिए 6-7 घंटे लगते हैं इसलмотр लोग दिल्ली मेर्ट एक्सप्रस वे कर स्थमाल करते हैं लेकिन 210 किलोमीटर लंबे नए एक्सप्रस वे के बने से समय की बच्शत के साथ ही दिल्ली मेर्ट एक्सप्रस वे स्वे पर जाम खत्म होगा मंडोला में रैम बनने का फायदा बागपत की खेकड़ा तहसील के लोगों को भी होगा जहांसे बड़ी संख्या में लोग दिल्ली में हर रोज नौकरी और कारोबार के लिए आते जाते हैं खेकड़ा के लोग भी मंडोला के पास बनने वाले रैम का इस्तमाल कर सकेंगे एक्सप्रिस वे मंडोला सीधे एक्सप्रिस वे से जुड़ेगा वहीं यहां के लोगों के लिए दिल्ली अक्षरधाम की दूरी में है जिस साड़े 18 किलमेटर है जाएगी अब यहीं दूरी तया करने में करीब गेर घंटा लगता है जो एक्सप्रिस वे के बनने पर 20 मिनट में तया हो सकेगा इतना ही नहीं दिल्ली में एक्सप्रिस वे को पांच मुख्य मार्गों से जोड़ा जा रहा है यह दूरी दूरी सिर्फ घंटे में पहुँच सकेगे वरतमाद में दूरी की दूरी तया करने में छे घंटे लगते हैं एक्स्प्रिस बे के बनने से उत्राखन के परियतन सेक्टर को भी विकास के पंक्य लगेंगे इस परियोजना में वाइड लाइफ कोरिडोर भी बनाया जा रहा है जो कि एशिया का सबसे बड़ा वाइड लाइफ कोरिडोर होगा ये वाइड लाइफ कोरिडोर 12 किलो मिटर लंबा होगा इसके तहत डाट काली मंदर के पास सुरंग बनेगी जिससे वने जीवों पर कोई खत्रा नहीं मन रहेगा चलिस कोईडोर की खास बाते भी बताते हैं कोईडोर के बने से सानपूर से मुझे पनगर, शामली, यमुना नगर, बागपद, मेरेट, बड़ोत और हिर्दुआर की कनेक्टिविटी शांदार हो जाएगी दिल्ली देहदूर एक्सप्रेस वे परियोजना का आकरी भाग राजाजी नेशनल पार्क की शेते से होकर गुजरता है यहीं पर एशिया का सबसे बड़ा वाइड लाइफ कोईडोर बनाया जा रहा है सानपूर बॉर्डर पर डाटकाली मंदर देहदूर के पास वने जीवो के अबागमन के लिए 340 मिंटर लंबी सुरंग बनाया जाएगी गणेश पूर देहदूर मार्ण में वने जीवो के आने जाने के लिए कई मार्ण बनाया जाएगी पूर लेन एलिवेटेड फ्राइओवर बनाया जाएगा जिसकी लंबाई करीब 5 किलो मिटर होगी देहदून दिल्ली एक्सप्रेजवे परियोजना की तहत हरिद्वार मुझपरनगर शामली यमुनानगर बागपत मेरेट और बड़ोत को जोड़ने के लिए साथ इंटरचेंज होंगे 500 मिटर के अंतराल पर रेन वाटर हर्वेस्टिंग और 400 से अधिक वाटर रिचार्ज पॉइंट होंगे परियोजना को चार भागों में बाटा गया है पहला भाग दिल्ली से बागपत का है दूसरा भाग बागपत से सहर्णपुर तक का है तीसरा भाग गरेशपुर से देहदून तक का है यह पूरा भाग फोल लेन बनाया जा रहा है एक्सप्रेस वे इस तरह से बनाया जाएगा कि इस पर वहान 100 किलोमिटर प्रतिगंटा की रफ्तार बन सकेंगे दिल्ली देहदून एक्सप्रेस वे परियोजना का शलन्यात प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने किया था एन एच्चियाई के परियोजना निदेशक अरविंद कुमार इलाइमेंट इस तरह तयार किया गया है कि दिल्ली गाज़बाद की सभी प्रमुक्र सड़कों का ट्राफिक असानी से दिल्ली देहदून एक्सप्रेस वे का इस्तमाल कर सके इसलिए दिल्ली की सीमा में पाँच प्रवेश और निकासी पॉइंट बनाया जा रहे है गाज़बाद में भी पूर्वर निर्धारेते अलाइनमेंट के हिसाब से वहानों के चर्णने उतरने के लिए दो जगे रैंप और लूप बनाया जा रहा है इसमें सबसे बड़ा फाइदा मंडोला शेत्र को होगा क्योंकि वहाँ पर प्रदेश सरकार की कई एहम प्रोजेक्ट भी है जिनने एक्स्प्रेस वेके तयार होने पर गत्ली मिलेगी ये जानकारी आपको पसंदाई होगी आप अपना प्याद और सही योग ऐसे ही बनाई रखिये धन्यवाद